नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों बहुत सारे लोग मुझे बोल रहे थे कि उनको Pomeranian dog चाहिए, लेकिन वो लोग कंफ्यूज हो रहे थे कि कौन सा Pomeranian dog ले, क्योंकि किन्हीं के पास कम बजट होता था, किन्हीं के पास ज़्यादा बजट होता था। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको तीनों Pomeranian dog दिखाऊंगा और उसका genuine price दिखाऊंगा, ताकि आप लोगों को आगे लेने में कोई भी दिक्कत ना हो। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको अपने टॉमी जैसा डॉग दिखाऊंगा जिसको Indian Spitz ब्रीड का कहते हैं। फिर मैं आपको कल्चर पॉम का दिखाऊंगा, फिर टॉय पॉम का दिखाऊंगा। दोस्तों तीनों को देखने के बाद ही आप डिसाइड कीजिए कि आपको कौन सा लेना है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको तीनों डॉग का वीडियो भी दिखाऊंगा पिक्चर के साथ। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं Indian Spitz के बारे में, जो मेरे पास जो ब्रीड है। दोस्तों ये जो ब्रीड है दुनिया का सबसे सस्ता डॉग यही है, इससे सस्ता आपको कोई भी डॉग नहीं मिलेगा। दोस्तों ये कम प्राइस का है, सस्ता है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये डॉग ख़राब है, दिखने में अच्छा नहीं है। दिखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, लेकिन प्राइस बहुत ही ज़्यादा कम है। दोस्तों मैं अपने डॉग के बारे में बताऊँ तो मेरे डॉग का प्राइस चार हज़ार से लेकर के पाँच हज़ार ही है। इससे कम में भी आपको नहीं मिलेगा और इससे ज़्यादा में अगर मिल रहा है तो आप बिल्कुल भी मत लीजिएगा। दोस्तों Indian Spitz में भी बहुत सारे क्वालिटी के आते हैं, जैसा कि आप देख सकते हो ये डॉग बड़ा भी हो गया है तो इसके बाल छोटे छोटे लग रहे हैं। इस क्वालिटी का जो डॉग है ये आपको मात्र दो से अढ़ाई हज़ार में ही मिल जाएगा। दोस्तों इसका बाल छोटा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये आपको कम प्यार करेगा या फिर ये अनप्योर Indian Spitz है। दोस्तों ये भी प्योर ही Indian Spitz है, लेकिन इसके बाल छोटे छोटे हैं, इसके लिए इसका प्राइस कम होता है। दोस्तों आपके आसपास में ये कम बाल वाला डॉग कितने में मिलेगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों ये जो Indian Spitz कम बाल का होता है ये बचपन में पता नहीं चलता है कि कम बाल का है, इसलिए बहुत सारे लोग ठगा जाते हैं, उनको पता ही नहीं चल पाता है कि ये Indian Spitz आगे चल करके कम बाल का होगा। दोस्तों अगर आप लोग भी Indian Spitz लेना चाहते हो तो इस बात पे सतर्क रहना, क्योंकि कुछ Indian Spitz ऐसे होते हैं जो बाद में चल करके छोटा छोटा बाल उसका रह जाता है। तो इस चीज़ पे अगर आपको वीडियो चाहिए जिसमें मैं आपको बताऊं कि बचपन में ही कैसे पता किया जाए कि ये Indian Spitz बड़ा चल करके उसका बाल बड़ा होगा या फिर छोटा, कैसे पता किया जाए, अगर आपको ये वीडियो चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए, मैं इस पर बिल्कुल वीडियो बना के आप लोगों को दे दूंगा। तो दोस्तों Indian Spitz जो ब्रीड का डॉग होता है वो मार्केट में अराउंड तीन हज़ार से पाँच हज़ार में बहुत ही बढ़िया मिल जाएगा। दोस्तों इससे कम का भी मिल जाएगा, लेकिन मैं आप लोगों से कहूँगा कि इससे कम का मत लीजिए, आप एक बार अच्छा पैसा लगा दीजिए लेकिन डॉग बहुत ही बढ़िया लीजिए। दोस्तों Indian Spitz भी ख़राब डॉग नहीं होता है, बहुत सारे लोग ऐसा बोलते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरे पास है, बहुत ही क्यूट डॉग है।
तो दोस्तों अब मैं आपको कल्चर पॉम के बारे में बतलाता हूं। दोस्तों ये डॉग भी इंडिया में अभी बहुत ही ज़्यादा फेमस है। दोस्तों ये जो डॉग है नॉर्मली आठ हज़ार से लेकर के तेरह हज़ार में मिलता है। दोस्तों ये जो वीडियो अभी आपको दिखाई पड़ रहा है ब्लैक कलर का, ये भी कल्चर पॉम ही है। बहुत ही मस्त पप्पी आपको दिखाई पड़ रहा होगा। दोस्तों ये बड़ा चल करके इसका जो बाल होगा वो भी काफ़ी बड़ा होगा और ये Indian Spitz से काफ़ी छोटा होता है साइज में। दोस्तों ये जो डॉग है मैंने ही डाला था एक साल पहले, मेरे यूट्यूब पे जाके आप देख सकते हो। उस टाइम में मैंने अराउंड नौ हज़ार का ये पप्पी डाला था, तो नौ हज़ार में ये पप्पी सेल हुआ था। तो दोस्तों जो कल्चर पॉम होता है वो नॉर्मली ब्राउन कलर का और ब्लैक कलर में ज़्यादा पाया जाता है और इसका जो प्राइस है वो आठ हज़ार से लेकर के तेरह हज़ार में आपको नॉर्मली मिल जाया करेगा, लेकिन आपको इससे कम का भी मिल जाएगा। उसका बाल बहुत ही छोटा होगा, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप कल्चर पॉम लेना चाहते हो तो अपना बजट आठ हज़ार से ऊपर ही रखिए तो आपको अच्छा मिलेगा। उससे कम लेकर के कोई भी फ़ायदा नहीं है, क्योंकि छोटे बाल रहेंगे तो आपको खुद अच्छा नहीं लगेगा। तो दोस्तों ये था कल्चर पॉम का। अब हम बात करते हैं टॉय पॉम के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है इंडिया में भी और इंडिया के बाहर भी। तो दोस्तों ये जो वीडियो अभी आपको दिखाई पड़ रहा है ये एक टॉय पॉम का वीडियो है। दोस्तों टॉय पॉम जो है वो नॉर्मली आपको बीस हज़ार के आसपास का मिलेगा। अठारह हज़ार से नॉर्मली स्टार्ट होता है और पच्चीस हज़ार तीस हज़ार में नॉर्मली ये टॉय पॉम मिलते हैं। और कहीं कहीं जो कि अच्छे ब्रीडर से अगर आप लोगे तो वो आपको साठ हज़ार या फिर सत्तर हज़ार में भी ये टॉय पॉम का डॉग देंगे। दोस्तों ये बहुत ही छोटा होता है और इसके बाल बहुत ही ज़्यादा बड़े होते हैं। दोस्तों इसके सटीक वीडियो मेरे पास नहीं है, और भी बहुत सारे वैरायटी के टॉय पॉम होते हैं जिनका क्वालिटी काफ़ी अच्छा होता है। तो आप लोगों के पास है अगर टॉय पॉम तो नीचे कमेंट करके बता दीजिए कि आप लोगों ने टॉय पॉम कितने में ख़रीदा, ताकि और भी लोगों को पता चल पाए कि टॉय पॉम मार्केट में कितना मिल पाता है। तो दोस्तों यही था हमारा आज का वीडियो। मैं होप करता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद आप लोगों को कोई ठगेगा नहीं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ब्रीडर होते हैं जो कि कल्चर पॉम अगर आप बोलोगे तो वो Indian Spitz दे देगा और अगर आप टॉय पॉम बोलोगे तो कल्चर पॉम दे देगा। तो ये वीडियो देख करके आप अच्छे से समझ लीजिए कि कौन सा डॉग कौन है, ताकि बाद में आपको उतना ही प्राइस देना पड़े। दोस्तों एक ऐप है जिसका नाम है डॉग एंड ऑनर। ये one of the best review app है प्ले स्टोर पे और आप लोगों ने उसको काफ़ी अच्छा रिव्यू दिया है। तो उस ऐप को इंस्टॉल कीजिए और उस ऐप में आपको डॉग के ब्रीड के बारे में, खाना के बारे में, उससे रिलेटेड कपड़ा हो, भोजन हो, सब कुछ आपको उस ऐप में मिल जाएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग ऐप है, उस ऐप को एक बार इंस्टॉल कीजिए और कैसा लगता है उसको रिव्यू जरूर दीजिएगा। और दोस्तों आपको डॉग से रिलेटेड कोई भी दिक्कत होता है तो आप हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कीजिए, वहाँ पे मैसेज कीजिए और वहाँ पर मैं डॉग से रिलेटेड बहुत ही अच्छी अच्छी जानकारी शेयर करते रहता हूँ, ताकि आप लोगों को आगे कोई भी दिक्कत ना हो।